जी हाँ, कांग्रेस की बहुप्रतीक्षित सूची अब आ चुकी है। आपको विश्लेषणात्मक तरीके से हम बताना चाह रहे हैं कि क्या सोच रही है कांग्रेस। जी हाँ, कांग्रेस बड़ा फूंक फूंक के कदम रख रही है और साथ ही आलाकमान जो बार बार अशोक गहलोत को पीछे हटने को कहता है, एक एक कदम यानी कि बैकफुट पर आने धकेलने की कोशिश करता है, लेकिन अशोक गहलोत फ्रंट फुट पे खेलते हैं। एक दिन पहले सभा में वो पाँच विधायकों के नाम उच्चारित कर गए कि इनका टिकट फाइनल है। उनमें से सिर्फ और सिर्फ एक नाम सिकराय से ममता भूपेश का सूची में आया है। ऐसे में साफ है कि केंद्रीय चुनाव समिति इस चीज को गंभीरता से ले रही है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जो कह रहे हैं उसको किस तरह से इंप्लीमेंट किया जाए, उसको किया जाए या नहीं किया जाए। जो 33 लोगों की पहली सूची आई है उसमें नोहर से अमित चाचाण को टिकट दिया गया है, कोलायत से भंवर सिंह भाटी मौजूदा विधायक हैं, मंत्री हैं, एंटी इनकम्बेंसी है, यहां से बीजेपी सामने देवी सिंह भाटी को उतार सकते हैं इस बार वापस, जो एक बार फिर से बीजेपी के साथ आए हैं। कृष्णा पूनिया को सादुलपुर से दिया गया है, या ट्रायंगल संघर्ष निश्चित तौर पे होगा। यहां पे आप देख सकते हैं कि जो बीजेपी है उनकी ओर से फिलहाल कैंडिडेट डिक्लेयर्ड नहीं है, लेकिन यहाँ पे मनोज न्यांगली जो पहले विधायक रह चुके वो यहाँ पे चुनाव लड़ेंगे और बसपा में काफी सक्रिय है। तो बसपा, बीजेपी और कांग्रेस का जो एक ट्रायंगल बनेगा वो सादुलपुर में देखने वाली बात होगी। ये चूरू जिले की सीट है, राजगढ़ जिसको कहते हैं, दूसरा नाम हरियाणा से लगी हुई सीट है। सुजानगढ़ सीट पे मनोज मेघवाल को टिकट दिया गया है, पूर्व मंत्री भंवरलाल मेघवाल के बेटे हैं और इनके सामने नया चेहरा संतोष मेघवाल यानी महिला प्रत्याशी के सामने मनोज कुमार मेघवाल को दिया गया है। नए जिले की घोषणा करवा के मनोज मेघवाल काफी लग रहा है, काफी उत्साहित हैं कि वो चुनाव वापस जीत जाएंगे। और जो मंडावा सीट है वहां से झुंझुनू के सांसद नरेंद्र कुमार को उतारा गया था। बीजेपी की ओर से फिलहाल कोई विरोध नहीं है, लेकिन यहां से फिर एक बार रीटा चौधरी को कांग्रेस ने टिकट दिया। रीटा चौधरी भी उपचुनाव में जीती थी जब नरेंद्र कुमार सांसद बने और सीट छोड़ी थी। उसके बाद लक्ष्मणगढ़ सीट पे गोविंद सिंह डोटासरा को उतारा गया है, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं और इस बार मुकाबला रोचक रोचक होने वाला है। यहां पर बीजेपी पहले प्रत्याशी पहली ही सूची में जब इकतालीस प्रत्याशियों की बीजेपी ने सूची डिक्लेयर की थी तब घोषित कर चुकी हैं और यहां से सुभाष महरिया जो है वो चुनाव मैदान में उतरेंगे। कांग्रेस ने एक और नाम जो है वो विराटनगर से इंद्राज गुजर का जो है वो डिक्लेयर किया है। इसके अलावा मालवीय नगर से अर्चना शर्मा का नाम फाइनल हो गया। जी हाँ, अशोक गहलोत के खासम खास राजीव अरोड़ा जो पहले चुनाव लड़ चुके 2008 में, उनको जिस तरह से एक ऑडियो आया था और उस ऑडियो के बाद में माहौल थोड़ा सा चेंज हुआ था, लेकिन अर्चना शर्मा का जो मार्जिन था हारने का वो 2000 से भी कम वोटों का था। ऐसे में अर्चना शर्मा को एक बार फिर से चुनाव में उतारा गया है। सांगानेर सीट पर भी पुष्पेंद्र भारद्वाज को एक बार फिर से मौका दिया गया है, पिछला चुनाव वो हारे थे। ललित कुमार यादव को मुंडावर से दिया गया है। अलवर ग्रामीण से टीकाराम जूली समाज कल्याण विभाग के मंत्री हैं और एक बार फिर से उन्हें मौका दिया गया है। अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व सीट है। अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व सीट सिकराय सीट पर ममता भूपेश को टिकट दिया गया है। ममता भूपेश कल जो प्रियंका गांधी की सभा थी उसमें जिन पांच विधायकों का नाम अशोक गहलोत ने लिया था और कहा था कि ये लोग तैयारी करें, उनमें से एक ही नाम पार्टी ने डिक्लेयर किया है। इसके अलावा सवाई माधोपुर सीट से दानिश अबरार होंगे किरोड़ीलाल मीणा के सामने। बड़ा रोचक मुकाबला होगा, किस तरह से दानिश अबरार जो है वो किरोड़ीलाल मीणा का सामना करेंगे। टोंक सीट पर सचिन पायलट होंगे। जी हां, कांग्रेस ने इस सूची में तमाम दिग्गजों को चुनाव मैदान में उतारा है, जिसमें अशोक गहलोत को सरदारपुरा से उतारा है और सचिन पायलट टोंक से एक बार फिर से कैंडिडेट बनाए गए हैं। कैंडिडेट टोंक से फिलहाल बीजेपी ने नहीं उतारा है। और लाडनू सीट पर मुकेश भाकर, जो कि युवा नेता हैं कांग्रेस के, एक बार फिर से मैदान में हैं। डीडवाना से चेतन चौधरी को मैदान में उतारा गया है। जायल से श्रीमती मंजू देवी, डेगाना से विजयपाल मिर्धा, परबतसर से रामनिवास गावड़िया विधायक हैं दोनों। ओमनिवास सॉरी ओसियां से जो दिव्या मदेरना को टिकट दिया गया, दिव्या मदेरना अपनी ही सरकार के खिलाफ मुखर रही है और ऐसे में उनका टिकट पहले ही सूची में आना कुछ अलग तरह के संकेत देता है। जो जोधपुर सीट से मनीषा पंवार विधायक हैं, उनको टिकट दिया गया है। लूणी से महेंद्र विश्नोई विधायक को एक बार फिर से मैदान उतारा है। ये जो सूची है इसमें तमाम वही लोग हैं जो पिछले चुनाव में तगड़ी फाइट दे चुके या चुनाव जीत चुके। और बायतू सीट पर हरीश चौधरी, जो कि राजस्व मंत्री थे, बाद में पंजाब के प्रभारी बनाए गए, उनको मैदान में उतारा गया। वल्लभ नगर सीट से प्रीति गजेंद्र सिंह शक्तावत, जो कि उपचुनाव जीती थी, उनको चुनाव मैदान में उतारा गया है। डूंगरपुर एसटी सीट पे गणेश गोगरा यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष थे और हिंदू धर्म और उसके जो मुद्दे हैं उसको लेकर आदिवासी कॉन्फ्लिक्ट के बीच में तमाम तरह की बातें करते रहते हैं। बागीदोरा सीट से महेंद्रजीत मालविया को चुनाव मैदान में उतारा गया है। महेंद्रजीत मालविया काफी मजबूत हैं वागड़ इलाके में। जो चुनाव कांग्रेस की जो सीईसी है उसके मेंबर हैं सीडब्ल्यूसी के। और कुशलगढ़ सीट से रमीला खड़िया को उतारा गया। रमीला खड़िया पिछली बार निर्दलीय जीती थी, कांग्रेस ने पिछली बार सीट जेडीयू के लिए छोड़ी थी, लेकिन जेडीयू के प्रत्याशी काफी पीछे रहे थे फतेह सिंह, और रमीला खड़िया निर्दलीय चुनाव जीत गई थी। इनके पति हुरतिंग खड़िया की जगह पे जो जनता दल से इन्होंने टाई अप किया था कांग्रेस ने। कांग्रेस इस बार किसी भी पार्टी से टाई अप के मूड में नहीं है, जिस तरह से लिस्ट आई है। भीम सीट पर सुदर्शन सिंह रावत को उतारा गया है एक बार फिर से। नाथद्वारा से सीपी जोशी होंगे, मांडलगढ़ से विवेक धाकड़ होंगे और हिंडोली से अशोक चांदना होंगे। ये नाम है। अब ये जो सूची है इसमें कांग्रेस के कद्दावर नेता सारे आ चुके हैं। विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी, उनके सामने बीजेपी ने जो लिस्ट निकाली है उसमें विश्वराज सिंह मेवाड़ होंगे, अशोक चांदना हिंडोली से होंगे एक बार फिर, दो बार से लगातार विधायक हैं। गोविंद सिंह डोटासरा के सामने भी कई तरह की मुश्किलें आने वाली हैं। उसके अलावा सचिन पायलट के सामने कौन होगा, ये तमाम तरह के, के सवाल हैं, लेकिन कांग्रेस की सूची यही है और इसी सूची पे आगे जाके चुनाव जो है वो किस तरह से कांग्रेस लड़ेगी। बड़े दिग्गजों के टिकट आ चुके हैं। ये वो सीटें कांग्रेस ने डिक्लेयर की है जहां पे कुछ माहौल खराब होने की आशंका नहीं थी, लेकिन देखने वाली बात है कि इन सूचियों पे या बाकी जो एक सौ और सड़सठ सीटें बचती है उस पे कांग्रेस कितनी जल्दी सूची निकालती है, ये देखने वाली बात होगी।